नमस्कार, आपके साथ मैं हूं तृप्ति विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं NEWS TIMES CHAIBASA. इस बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आइए नजर डालते हैं सिंहभूम की खबरों पर। ईचा खरकई बांध विरोधी संघ कोल्हान द्वारा झारखंड ओडिशा के सीमावर्ती क्षेत्रों के विस्थापितों के साथ तिरिंग प्रखंड के डोकोडीह के मुखिया सुंदर बास्की की अध्यक्षता में बैठक हुई। इस दौरान संयोजक दशकन कुदादा, सचिव सुरेश सोय और उपाध्यक्ष रियान सामड मौजूद रहे। बैठक को संबोधित करते हुए सुरेश सोय ने ईचा डैम से विस्थापन के खिलाफ झारखंड और उड़ीसा के विस्थापितों से एक होने की अपील की। कहा कि अपने जल, जंगल और जमीन की लड़ाई खुद ही करनी होगी। आज तक राजनीतिक प्रतिनिधियों ने सिर्फ हमें आश्वासन मात्र दिया है, इसलिए हमें एक होना होगा और सशक्त होकर इनका मुंहतोड़ जवाब देना होगा। रियान सामड ने कहा कि वर्तमान झारखंड सरकार के नाकामियों के कारण आज विस्थापित हाशिए पर हैं। हेमंत सरकार चाहती तो डैम रद्द कर सकती थी, लेकिन इनको सिर्फ राजनीतिक रोटी सेकनी है। आदिवासी मूलवासी विस्थापन की लड़ाई में आगे आएं।
मैं महामहिम राष्ट्रपति और सुप्रीम कोर्ट के जजों से अनुरोध करूंगा, अपील करूंगा कि सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय के लिए हमें प्रोटेक्शन दीजिए, क्योंकि भारत का संविधान में अनुच्छेद 244(1 के तहत उड़ीसा और झारखंड के अनुसूचित क्षेत्र के रूप में सूचीबद्ध है। यहाँ के खुटखटीदार रैयतों और आदिवासियों को संविधान का मूलभूत मौलिक अधिकार प्राप्त है, जो अनुच्छेद तेरह तीन का चौदह, पंद्रह, सोलह, उन्नीस और संविधान का अनुच्छेद 25 और 26, संविधान का अनुच्छेद 29 के तहत भाषा, लिपि, संस्कृति बचाए रखने का अधिकार उन्हें प्राप्त हुआ है। और संविधान के अनुच्छेद तेरह तीन सौ का के तहत विधि के प्राधिकार के बिना किसी को भी उसकी संपत्ति से बेदखल करने का अधिकार नहीं है। संविधान के अनुच्छेद 254 के तहत पेशा कानून है, जिसमें ग्राम सभा को अधिकार दिया गया, बिना ग्राम सभा के जमीन अधिग्रहण नहीं किया जा सकता है। और संविधान के अनुच्छेद 254 के आलोक में भूमि अधिग्रहण अधिनियम 2013 बना है। 2013 में भी अनुसूचित क्षेत्रों पर जमीन अधिग्रहण प्रतिबंध है। जहां पर कृषि योग्य जमीन है उसका अर्जन नहीं किया जाना है। जहां खाद्य सुरक्षा का मामला है उसका जमीन अधिग्रहण नहीं किया जाना है। इसीलिए हम महामहिम राष्ट्रपति से अनुरोध करेंगे कि आप अनुसूचित क्षेत्रों के मामले में, अनुसूचित जनजातियों के मामले में आप हमारे कस्टोडियन है, हमारे गार्जियन है, आप संवैधानिक पद पर बैठे हुए हैं। हमारे संवैधानिक अधिकार जो खतियान से संबंधित है उन्हें प्रोटेक्शन दीजिए। आप अपने ब्यूरोक्रेट्स को जो संविधान प्रदत्त अधिकारों को छीनती है और न्यून करती है, ऐसे कानूनों को आप रद्द करने में हम लोगों का सहायता दें, ताकि भारत का संविधान में जो लोकतंत्र को परिभाषित किया गया है कि लोकतंत्र जनता का, जनता द्वारा, जनता के लिए है, इसे आप सुनिश्चित करें।
चेंजिंग इंडिया फाउंडेशन द्वारा राजकुमार पोद्दार की स्मृति में पंचो गांव में पौधा वितरण एवं पौधारोपण किया गया। आम, अमरूद, लीची, जामुन एवं कटहल का पौधा वितरित किया गया। कार्यक्रम के दौरान लोगों को पर्यावरण संरक्षण का संदेश देते हुए राकेश पोद्दार ने कहा कि हम लोग तो सांकेतिक रूप से आप लोगों को पौधा दे रहे हैं। यदि हम सभी प्रत्येक वर्ष कम से कम दो तीन पौधा लगाएं तो निश्चित रूप से पर्यावरण संरक्षण में हमारा अहम योगदान होगा। देश के प्रधानमंत्री ने भी एक पेड़ मां के नाम कार्यक्रम चलाया है। निश्चित रूप से हम सभी को पेड़ लगाना चाहिए और पर्यावरण संरक्षण में अपनी भागीदारी निभानी चाहिए। राज्य स्तरीय सीनियर बालक एवं बालिका कबड्डी प्रतियोगिता का आयोजन पश्चिमी सिंहभूम जिला कबड्डी संघ और झारखंड राज्य कबड्डी संघ के संयुक्त तत्वावधान में जिला स्कूल चाईबासा के मैदान में आयोजित किया जाएगा। राज्य संघ की चार सदस्यीय टीम ने पर्यवेक्षक के लिए पश्चिमी सिंहभूम के आयोजन समिति से मुलाकात कर आयोजन स्थल का निरीक्षण किया। निर्णय लिया गया कि आगामी 20 से 22 सितंबर 2024 तक इस प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। इस प्रतियोगिता में राज्य के 24 जिला से 600 खिलाड़ी और 50 निर्णायक भाग लेंगे। प्रतियोगिता को सफल बनाने के लिए रविवार को चाईबासा में भी बैठक हुई, जिसमें राज्य संघ की ओर से अध्यक्ष तपन कुमार, रावत हरीश सिंह, एमपी सिंह और प्रदीप तिर्की शामिल हुए। इस दौरान कोल्हान प्रमंडल के प्रभारी श्यामल दास, जिला कबड्डी संघ के उपाध्यक्ष प्रदीप कुमार महतो, अनूप प्रसाद, सचिव अनुपूर्ति, कोषाध्यक्ष गौचंद मुखी और शिवमुखी मौजूद रहे।
पश्चिमी सिंहभूम प्रशासन के सहयोग से एक प्रतियोगिता आयोजित हो रही है। इसमें पूरे झारखंड प्रदेश के चौबीसों जिला से टीम भाग लेगी, जिसमें लगभग 600 खिलाड़ी इस प्रतियोगिता में भाग लेंगे और लगभग इसमें 50 ऑफिशियल्स इस प्रतियोगिता को निर्णायक की भूमिका निभाएंगे। और इसका आयोजन स्थल जो है कि पश्चिमी सिंहभूम जिला स्कूल के मैदान में रखी गई है और इसमें विभिन्न टीमों से बालक बालिका दोनों वर्गों के बालिका और बालक दोनों वर्गों के टीम इसमें भाग लेंगे।
G K lounge family saloon, main road, Sadar Bazar, Chaibasa.
हमारे यहाँ आपको hair cutting, facial smoothing, keratin, colour detan, straightening, hair treatment, skin treatment, bridal makeup की बेस्ट क्वालिटी की सुविधा मिलेगी। बेहतरीन सर्विस और बेस्ट प्रोडक्ट के साथ सारी सुविधाएं आपके चाईबासा शहर में उपलब्ध हैं। सेवाओं के लिए आए जी के लॉन्च सदर बाजार या फिर स्क्रीन पर दिए गए मोबाइल नंबर पर संपर्क करें। आप खेल से जुड़ा सामान खरीदना चाहते हैं तो कहीं और जाने की क्या जरूरत है, अमित स्पोर्ट्स कलेक्शन है ना। हम आपको हर आइटम जमशेदपुर से भी कम कीमत पर चाईबासा में उपलब्ध कराते हैं। क्वालिटी प्रोडक्ट के लिए तो चिंता ही नहीं करनी है। चाईबासा शहर के सदर बाजार में एफएस टावर और जेएमपी चौक के पास दोनों ही जगहों पर संचालित होता है अमित स्पोर्ट्स कलेक्शन। तो फिर सोचना क्या है, आइए अमित स्पोर्ट्स कलेक्शन और अपना पैसा और समय दोनों बचाइए। प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश मोहम्मद साकिर के निर्देश पर जिला विधिक सेवा प्राधिकार के सचिव राजीव कुमार सिंह ने एलएडीसी के उप प्रमुख सुरेंद्र प्रसाद दास और सहायक एलएडीसी रत्नेश कुमार के साथ मंडल कारा चाईबासा में आवासित बंदियों से मुलाकात कर उनका हालचाल जाना। साथ ही उन्होंने वैसे बंदियों का पता लगाने का भी प्रयास किया जिनके पास अधिवक्ता न हो या जिनके परिजन उनसे मिलने नहीं आते हों या फिर उन्हें जमानतदार नहीं मिल पा रहा हो। सचिव राजीव कुमार सिंह ने बताया कि ऐसे मामलों में उन्हें प्राधिकार के द्वारा निःशुल्क अधिवक्ता उपलब्ध कराने की व्यवस्था की जाती है। अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़ा वर्ग कल्याण एवं परिवहन मंत्री दीपक बिरुआ से जिला बार एसोसिएशन के अध्यक्ष रामेश्वर प्रसाद और अधिवक्ता राजा राम गुप्ता ने मुलाकात कर जिला बार एसोसिएशन में नए बार भवन के निर्माण के लिए पहल करने की मांग की। इस संबंध में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से वार्ता कर निर्माण के लिए मंत्री द्वारा जो पहल की गई उसके लिए जिला बार एसोसिएशन की ओर से उन्हें पुष्प गुच्छ प्रदान कर आभार जताया गया। मंत्री दीपक बिरुआ ने बताया कि नए भवन के निर्माण संबंधी प्रक्रिया बहुत जल्द ही आरंभ हो जाएगी, जिससे बार के अधिवक्ताओं को जिन समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है उससे बहुत जल्द निजात मिल जाएगी। भाजपा में शामिल होने के बाद पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन का रविवार को कोल्हान की धरती पर आगमन हुआ। कांड्रा से ही पूर्व मुख्यमंत्री के समर्थक और भाजपा नेताओं एवं कार्यकर्ताओं ने उनका गर्मजोशी से स्वागत करना शुरू कर दिया।
हजारों दुपहिया एवं चार पहिया वाहनों के काफिले के साथ ढोल नगाड़े और आतिशबाजी के बीच पूर्व मुख्यमंत्री का काफिला गम्हरिया, आदित्यपुर, जमशेदपुर होते हुए उनके पैतृक आवास जिलिंगोड़ा की ओर रवाना हुआ। इस दौरान जगह जगह पूर्व मुख्यमंत्री का उनके समर्थकों एवं बीजेपी नेताओं एवं कार्यकर्ताओं ने स्वागत किया। वहीं अपने स्वागत से अभिभूत पूर्व मुख्यमंत्री ने अपने समर्थकों का इस्तकबाल किया। बता दें कि मुख्यमंत्री पद से हटाए जाने के बाद पूर्व मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने झारखंड मुक्ति मोर्चा से बगावत कर बीजेपी का दामन थामा है। आप सोने और चांदी का आभूषण खरीदारी करना चाहते हैं तो कहीं और जाने की जरूरत नहीं, चले आइए श्याम ज्वेलर्स में। श्याम ज्वेलर्स में आपको सोने और चांदी के लेटेस्ट डिजाइन के आभूषण उचित मूल्य पर मिलेगा। श्याम ज्वेलर्स में सोने और चांदी के आभूषण की शुद्धता की शत प्रतिशत गारंटी है, तो फिर ज्यादा क्या सोचना है, आज ही आइए श्याम ज्वेलर्स। हमारा पता है सोनारपट्टी, सदर बाजार, चाईबासा। कार की सर्विसिंग या फिर डेंटिंग पेंटिंग करानी है तो अब जमशेदपुर क्यों जाना, चाईबासा में भी होगा सारा काम, वह भी विश्वसनीयता के साथ। Junction point Bosch service centre में चार पहिया वाहन से जुड़ा सारा काम होता है, वह भी भरोसे के साथ। Accidental service, denting painting, servicing, wheel alignment, washing, pickup and drop facility, pollution certificate, car accessories, यह सुविधाएं एक ही स्थान पर उपलब्ध है। हमारा पता है चाईबासा टाटा मार्ग, टेकासाई, चाईबासा।
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप।
नीलम शू, जी हाँ, नीलम शू का वादा, दाम कम मजबूती ज्यादा। नीलम शू, राजाबाड़ी गली, सदर बाजार, चाईबासा।
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप।
नीलम शू लेकर आया है सभी स्कूलों का school dress, DAV school, Sant Xavier school, जिला स्कूल, एसपीजी मिशन, संत विवेका, रुंगटा, स्कॉट स्कूल इत्यादि के school dress, school bag, school जूते, मोजे, स्कूल बेल्ट, टिफिन बॉक्स इत्यादि उत्तम क्वालिटी के किफायती दामों में उपलब्ध है। तो अवश्य पधारें नीलम शू, राजाबाड़ी गली, सदर बाजार, चाईबासा। जी हाँ, नीलम शू का वादा।
पश्चिमी सिंहभूम जिले की शिक्षा से जुड़ी विभिन्न समस्याओं और नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को लेकर ऑल इंडिया डीएसओ की ओर से टीआरटीसी गुइरा में जोनल शिक्षा कन्वेंशन का आयोजन किया गया, जिसमें जिले के शिक्षकों, छात्र छात्राओं और शिक्षाविदों ने हिस्सा लिया। कार्यक्रम के दौरान नई शिक्षा नीति में किए गए बदलावों को लेकर चिंता व्यक्त की गई। परीक्षा परिणाम में लगातार देरी और अनियमितता के मुद्दे पर चर्चा हुई। आदिवासी भाषा के शिक्षकों की बहाली में प्रशासन के गैर जिम्मेदाराना रवैये की आलोचना की गई और जिले की खराब आर्थिक स्थिति के कारण विद्यार्थियों की शिक्षा पर पड़ने वाले प्रभाव पर चर्चा की गई। कन्वेंशन के दौरान नई कमेटियों का गठन किया गया। चाईबासा नगर के लिए नूतन बानरा को अध्यक्ष और डेविड तामसोई को सचिव बनाया गया। लुपुंगुटू का अध्यक्ष पांडु सिंह कुंटिया को बनाया गया और अनिष्का को सचिव बनाया गया है। आपसे फिर मुलाकात होगी कुछ नई खबरों के साथ। तब तक बने रहे हमारे चैनल पर। धन्यवाद।